नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. नाभि हमारे शरीर का केंद्र बिंदु है और नाभि को ज़्यादा छेड़ना भी नहीं चाहिए। लेकिन आज हम एक खास प्रयोग बताएँगे जो आपके जीवन की ढेर सारी परेशानियों से आपको बाहर निकालेगा। ध्यान से सुनिएगा। देखिए, कई बार क्या होता है ना, आप मुहासे से परेशान हैं, आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं, आप की जो नाभि है वो प्रजनन तंत्र से जुड़ी होती है, इसलिए नाभि में तेल लगाने से प्रजनन क्षमता विकसित होती है, ये तो सभी जानते हैं। और अगर आप नारियल तेल, ऑलिव ऑयल लगाते हैं तो महिलाओं के लिए ज़्यादा अच्छा है। नाभि पर तेल लगाने से शुक्राणु भी वृद्धि होती है और सुरक्षा भी होती है। लेकिन अगर आप नियमित रूप से नाभि की सफाई करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अब आज हम एक खास बात बताएंगे। वैसे तो नाभि पर सरसों के तेल लगाने से दाग धब्बे ठीक होते हैं। नाभि पर अगर सरसों तेल लगाएं तो पाचन तंत्र भी अच्छा रहता है। बादाम का तेल लगाएं तो स्किन में ग्लो आता है और पेट का दर्द कम होता है। अपच, फूड पॉइजनिंग जैसी चीज़ों से भी रक्षा होती है। और अगर आप नीम का तेल लगाते हैं तो कील मुहासे दूर होते हैं, दाग धब्बे दूर होते हैं। लेकिन नाभि पर अगर बादाम का तेल लगाते हैं तो स्किन में निखार आता है। और इसके साथ ही अगर नाभि पर आप घी लगाते हैं तो भाग्योदय होता है। तो रात में सोने के पहले एक बूंद घी अपनी उंगली में लेकर आप हल्का सा नाभि में लगाकर सोएं तो आपका भाग्य बढ़ता है। तो वैसे तो हर रोज़ तेल लगाते हैं तो आपके फटे हुए ओठ भी अच्छे रहते हैं, गुलाबी हो जाते हैं और साथ ही साथ आँखों की समस्या भी दूर होती है। कहने का तात्पर्य, नाभि में ऑयल ज़रूर लगाना चाहिए, लेकिन रात में सोने के पहले अगर नियमित रूप से बटर या घी लगाएं तो भाग्योदय होता है। धन्यवाद।